नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी मुटापा दूर करने के लिए सबसे आसान सस्ता और घरेलू देशी नुश्खे के बारे में जानते हैं दोस्तों जिसके सेवन से आप अपना वजन इजिली कम कर सकते हैं जिहां दोस्तों आज कल ओवर वेठोना एक आम समस्या बन गई है जिसका शिकार बच्चे बूढ़े जवान सभी हो रहे हैं दोस्तों मानुश शरीर की रचना पंच तत्वों से होती है जिसमें प्रित्वी अगनी जल वायू आकाश शामिल हैं दोस्तों अगर आप संतुलित आहार लेते हैं यानि कि इनका समनवे अगर आप बनाए रखते हैं उचित मातरा लेते हैं इन सभी की तब तो आपको किसे भी प्रकार की प्रोब्लेम नहीं होगी हमारी जिन्दगी यानि कि हमारा शरीर जो है वो बिलकुल कोरे कागज की तरह है भगवान ने हमें बना करके भेज दिया और बुद्धी दे दिया उसके साथ अब हमारे उपर होता है कि हम किस प्रकार से खाना खाते हैं कैसे बोडी को ग्रो करते हैं हम ओवरवेट होने वाली चीजे खाते हैं या ऐसी चीजे खाते हैं जिनसे हम बिमार हों या फिर हम उन चीजों को चूच करते हैं जिनसे स्वस्त रहें अगर हम संतुलित आहार लेते हैं दोस्तों तो हमारा स्वस्त रहना बना रहेगा और अगर हम खान पान के साथ लापरवाही बरतते हैं टेस्ट पर जाते हैं तो फिर भुक्तान भी हमें ही करना पड़ता है दोस्तों बहरहाल आईए आज हम जानते हैं हमारा मुख्य टोपिक है कि अगर मुटापा बढ़ गया है तो उसे सबसे सस्ते और अच्छे उपायों के द्वारा कैसे कम करें हम घरेलू नुस्खों के द्वारा ताकि कुई साइड इफेक्ट भी ना हो नोट कर लीजे आप सभी के लिए जरूरी शमगरी क्या होगी दोस्तों चार चमच सौंफ एक चमच शहद और एक चमच काला नमक इसके साथ आप एक गलास पानी ले दीजिए करना क्या है आपको कि रात को एक ग्लास पानी में चार चमच सौफ डाल करके छोड़ देना है सुबह इसे उबालना अश्टार्ट करना है उबालते उबालते जब पानी आधा बच जाए उसमें आप काला नमक डाल लीजिए और शेहट डाल लीजिए अच्छे से मिक्स कर दिजिए इसको अच्छे से मिक्स होने के बाद आपका नुस्खा तयार है हर रोज खाली पेट चाय की तरह सुबह सुबह आप पिलीजिए इसको इसे पीने के एक घंटे पहले और एक घंटे बाद तक कुछ खाए पिये नहीं तब आपके लिए ज्यादा फायदे मन साबित होगी यह और शदी दोस्तों क्योंकि क्या होता है कि खाली पेट में किसी भी चीज को सही से डाइजेस्ट करने की शमता अच्छी होती है तो जब भी हम ऐसी दवाएं लेते हैं जो देशी होती है जिनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है जितनी ज्यादा गर्म नहीं होती है तो उनको हम खाली पेट लेने की सलाह देते हैं दोस्तों सुबह खाली पेट अगर आप इसके साथ साथ करेला भी पीते हैं तो भी आपकी कैलोरी बर्न हो जाएगी आप क्या वेट कम हो जाएगा दोस्तों पूरे डे अगर आप गर्म पानी पीते हैं निम्बू काली मिर्ज या फिर अद्रक का जूस मिला लेते हैं गर्म पानी में तो सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है आपका वजन बहुत जल्ड और आसानी से कंट्रोल हो जाता है दोस्तों हर रोज आपको खाने में कच्चे पपीते को शामिल कर लेना चाहिए दोस्तों इससे भी आपका वजन नियंतरित रहता है अगर आप दही का सेवन करते हैं तो भी आपका वज़न नियंतरित रहेगा हाँ चीनी का उपयोग बिल्कूल न करें इसकी जग़ अगर आपका वेट ज्यादा है तो चीनी का उपयोग न करके आप शहद लें ये आपके लिए ज्यादा श्रेहस कर होगा प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, लोकी, चुकंदर, गाजर आप दो पहर के खाने में इन चीजों का प्रियोग करें यानि की देखाओगा आपने किसान लोग या मजदूर लोग ज़्यादा तो और कभी भी देखाओगा आपने कि इनका वेट ज्यादा नहीं होता है इनका पेट बाहर नहीं निकलता क्योंकि इनका खान पान जो होता है उसमें मुख्य रूप से प्याज, लहसुन, हरी मिर्च शामिल होती ही होती है इसके साथ साथ वो पैदल बहुत चलते हैं शारीरिक वर्काउट बहुत करते हैं तो आप अगर माले शारीरिक वर्काउट उनकी तरह नहीं कर सकते हैं तो आप जिम में पसीना बहा सकते हैं या फिर दोर लगा सकते हैं पार्क में जैसे भी हो आप पैदल ही चल सकते हैं आप किसी भी प्रकार से अपनी बोडी की कैलोरी को बर्न किजिए ताकि आप ओबरवेट नहों और आप खाने में दो पहर के खास करके सलाद का प्रयोग करें किवल हो सके तो उस टाइम खाना नखा करके सलाद लें बहुत सारे लोगों को वहम होता है दोस्तों कि मतलब यह नहीं होता है कि आप खाना छोड़ दें खाना आपको खाना है दो तरह के फैट सोते हैं दोस्तों एक हेल्दी फैट और दूसरा अनहेल्दी यानि कि हमारे स्वास्ते के लिए हानिकारक हानिकारक वाला मिलता है पिज्जा बर्गर तली हुई चीजें इन सब करने में प्रोटीन शामिल करना ही चाहिए क्योंकि वह जरूरी होता है ताकि हमारी बोडी सही तंदुरूस्त बनी रहे दोस्तों तो आप पैदल चलने पर ज्यादा ध्यान दें भारी वजन उठाएं पानी ज्यादा पिएं कार्बोहेड्रेट कम लें जिहां जैसे चावल नहीं है तो इन चीजों को संतुलित रखें आपकी पूरी जिन्दगी शुरक्षित और आपके हाथ में रहेगी आप बिमार नहीं होंगे दोस्तों तो खान पान का सुधार करें और अपनी जिन्दगी को सवारें ऐसे ही अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ ए आपके लिए जानकारी पूर्ण बातों को लेगर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों